फ्रेंड्स, मैं आज ना बेड को साइड में कर रही हूँ और ये हटते नहीं है मेरे से, बहुत भारी है। और राजीव भी है, आज घर में ही है, स्कूल की छुट्टियाँ हुई तो इसको बेड को हटा के मैं थोड़ी सी इसकी आज साफ़ सफ़ाई करूँगी। और दो महीने बाद हटाए, हटाते हम बेड, नहीं हटते मेरे से, ऐसे एक हफ़्ते बाद नहीं हटते। तो अब इस दोनों जने हटाएँगे, भारी है बहुत ज़्यादा। और मैं कर लेती हूँ उसके नीचे साफ़ सफ़ाई।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप?
उठ जा वहाँ लगाना नहीं।
उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर में सुरक्षित होंगे और खुश होंगे। तो आज फ्रेंड्स मैं अपने घर के रूम में बेड साइड में कर रही हूँ। इसके नीचे कचरा हो हो गया था डस्ट, तो उसको हटाने लगी थी मैं। काफ़ी बार बच्चा सामान भी गिर जाता है बच्चे की वजह से और नहीं हम निकाल पाते, काफ़ी सारा कुछ भी होता है सामान। और जब मैंने ये बेड हटाया तो जब मैं झाड़ू लगा रही थी तो उसके नीचे ना एक पाइप थी, लोहे की पाइप, वो और वो उसकी वजह से दाग लग गया था बेड के नीचे। तो उसको मेरे को दो घंटे लगे उस दाग को मिटाते मिटाते। अपना घर होता ना तब तो कोई बात नहीं थी, पर रेंट वाला घर है ये, रेंट वाला रूम है, तो या टाइले वाला मकान है, तो इसमें जो दाग लगा था उसमें मेरे को बहुत टाइम लगा था। तो आप देखना मैंने उसको दाग को कैसे कैसे हटाया है। फ्रेंड्स, ये बेड हिलते नहीं है ना मेरे से, तो बहुत टाइम बाद हिला, हम बेड को साइड में करते हैं, बहुत भारी है, उठते नहीं है मेरे से। तो इसलिए ना इसमें मतलब जो कोने के साइड होता है वहाँ पर बहुत सारा सामान गिर जाता है, और यहीं जैसे वो दाग लग गया था टाइलों पे। और बच्चे वाला घर है, कुछ ना कुछ ऐसे ही गिरा होता है, तो इग्नोर करें प्लीज़। और सबसे पहले तो मैंने इस दाग पे लोहे का जर था, सिरका डाला था, तब भी साफ़ नहीं हुआ, मतलब लाइजोन डाला फिर भी नहीं, बीम डाला फिर भी नहीं, फिर लास्ट में मैंने हार्पिक डाला, तो हार्पिक से एक फटाफट से ये जर का दाग, लोहे वाला जाग जर होता जो, सॉरी, उससे ये मिट गया था। मतलब टेंशन तो हो ही जाती है, लोगों लोगों के घर होते हैं, जैसे ओनर ने हमारे को दिए वैसे हम उनको वापस करेंगे, फिर उनकी चीज़ का नुकसान हो जाए तो अच्छी बात नहीं होती। उन्होंने हमारे को विश्वास करके दिया होते मकान की अच्छा रखेंगे, पर आ, मैंने तो कोशिश की अच्छा रखने की, पर इसमें जब लोहे की पाइप पहले से ही इस रूम में थी तो मैंने भी कभी ध्यान नहीं दिया कि भी आ, रख देती थी ऐसे मोंकी वगैरह को मारने के लिए रखते थे हम, तो ये बेड के पास नीचे कब चली गई पता नहीं चला। और फिर मैंने इसको अच्छी तरह से दाग को साफ करके ऐसे ही इधर को बेड लगा दिए थे।
इस दिन तो बहुत थक गई थी, तबीयत भी ख़राब हो गई थी, रात को इतना बुखार चढ़ गया था। और बाल गिरते, बहुत ज़्यादा बाल गिरते हैं। जब देखो फर्श पे, फिर बीच में हम थक गए थे, तब राजीव बोलता, मम्मा, हमने ना चीज़ी खानी है। फिर मैंने एप्पल काटा और अभी लंच भी मैंने तैयार नहीं किया हुआ था। तो स, मैंने एप्पल काटा था और इसमें मैंने थोड़ा सा मिर्ची और नमक डालकर तब खाया था और आप भी खा लीजिए। फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को फुल देखा करें और चैनल का इन्फ्लेशन बहुत कम हो रहा है।
लीजिए फ्रेंड्स, आप भी खा लीजिए एप्पल। बहुत पसीना आया हुआ, काम करते करते थक गए बहुत। और लाइट भी नहीं है पंखा लगाने के लिए।
क्लिप आगे पीछे हो गई है, ये सुबह की ही है और ये इसको मैं बाद में डाल रही हूँ। पहले सबसे पहले तो मैंने सुबह बर्तन ही धो लिए थे और बर्तन धो रही थी, राजीव के साथ भी बात कर रही थी, आपके साथ भी बात कर रही थी, पता नहीं क्या बात कर रही थी, मैं बोल रही थी कुछ ध्यान ही नहीं रहा मुझे अब मैं क्या बोल रही थी। वीडियो लंबी हो गई थी इसलिए मैंने इसकी स्पीड तेज़ कर दी थी। और राजीव को मैंने सब्जी के लिए भेजा था, उसको बोली थी बेटे थैली भी लेके जाइए सामान लेने के लिए। और फिर मैंने गैस साफ़ कर दिया था। उससे बाद हम बेड साफ़ कर रहे थे, मतलब बेड के नीचे की साफ़ सफाई रूम की। बरसात में तो वैसे भी साफ़ सफाई करनी ही चाहिए। और अभी मौसम ठीक नहीं हुआ, बस कपड़े भी थोड़े थोड़े सूखे ऐसे ही रह जाते हैं गिल्ले।